आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और BOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर क्वेश्चन में हमसे कह रहे हैं कि हमें मान के चलना है, हमें अज्यूम करना है एक पॉपुलेशन है जो कि एक पर्टिकुलर इन्फेक्शियस डिजीज के लिए herd immunity के लेवल पे पहुँच चुकी है। इस तरह की पॉपुलेशन में अगर अचानक से हम एक इन्फेक्टेड इंडिविजुअल को इंट्रोड्यूस कर देते हैं तो हमें दिए गए ऑप्शंस में से कौन सी कंडीशन देखने को मिलेगी, ये हमें यहाँ पर बताना है। इन्फेक्शियस डिजीज जो टर्म यूज कर रहे हैं, इससे यहाँ पर हमारा मतलब है कि ये डिजीज कम्युनिकेबल है, यानी ये एक इन्फेक्टेड पर्सन से दूसरे पर्सन में, हेल्दी पर्सन में पास ऑन की जा सकती है। लेकिन पॉपुलेशन ऐसी बताई हुई है जिसमें herd immunity डेवलप हो चुकी है। अब ये तो हम जानते हैं कि इम्यूनिटी जो है ये हमारी बॉडी की इन्फेक्शन फाइट करने की एबिलिटी है और बहुत हद तक हमारी बॉडी में नेचुरली भी कई तरह के जर्म्स को फाइट करने की कैपेबिलिटी होती है। जब भी हमारी बॉडी के अंदर कोई पैथोजन पहली बार एंटर करता है तो हमारे लिम्फोसाइट्स जैसे ही इसके कांटेक्ट में आते हैं वो इसे पहचान लेते हैं और फिर धीरे-धीरे इस एंटीजन को या इस पैथोजन को फाइट करने के लिए अपनी बॉडी में, अपने ब्लड के अंदर एंटीबॉडीज नाम के प्रोटीन्स की एक आर्मी प्रोड्यूस कर देते हैं। तो इस तरीके से धीरे-धीरे इस पैथोजन को एंटीबॉडीज के हेल्प से डिफीट किया जाता है और अगर गलती से ये पैथोजन दोबारा कभी हमारी बॉडी में एंटर करता है तो क्योंकि ऑलरेडी हमारी बॉडी के अंदर इसकी मेमोरी होती है तो बहुत ही क्विकली एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करके इसको ओवरपावर किया जा सकता है। तो ये तो हमारी जो है एक्टिव इम्यूनिटी हो गई, जहां पर पैथोजन हमारी बॉडी में आ रहा है, इन्फेक्शन कॉज कर रहा है और उसके बाद हमारी बॉडी एंटीबॉडीज प्रोड्यूस कर रही है इसके अगेंस्ट। लेकिन इम्यूनाइजेशन या वैक्सीनेशन जिसे कहा जाता है, ये एक ऐसी प्रोसेस है जहां पर जानबूझ के हमारी बॉडी के अंदर कुछ ह्यूमन पॉपुलेशन को बहुत ही एडवर्सली अफेक्ट करने वाली जो वेल नोन डिजीजेस हैं उनके लिए इम्यूनिटी क्रिएट की जाती है। तो या तो इन इन्फेक्शियस एजेंट्स को फाइट करने वाले जो एंटीबॉडीज हैं उन्हें हमारी बॉडी में इंट्रोड्यूस कर दिया जाता है, या फिर वो जो पैथोजन उस डिजीज को कॉज करता है उसका ही वीकेंड या एटेनुएटेड फॉर्म या डेड पैथोजेंस को भी लेके हमारी बॉडी में डाल दिया जाता है ताकि हमारी बॉडी में उसके एंटीबॉडीज बनाने के लिए जो इम्यून रिस्पॉन्स है वो इनिशिएट हो जाए। तो herd immunity हम तभी बोलते हैं जब किसी डिजीज के लिए कोई एक पॉपुलेशन काफी हद तक बहुत अच्छी परसेंटेज में जो है वैक्सीनेट हो चुकी है, इम्यूनाइज हो चुकी है।
तो यहाँ पर herd immunity से हमारा क्या मतलब है? herd immunity का मतलब ये नहीं होता कि इस पॉपुलेशन का हर सिंगल इंडिविजुअल जो है ये वैक्सीनेशन रिसीव कर चुका है, लेकिन herd immunity का मतलब ये है कि इतनी अच्छी परसेंटेज है, इतना वाइड स्प्रेड इस डिजीज का वैक्सीनेशन हो चुका है कि अब इस पॉपुलेशन में इस पैथोजन के या इस डिजीज के पॉजिटिव एजेंट के सर्वाइव करने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि चाहे हर एक इंडिविजुअल में इसके एंटीबॉडीज ना हो या इस डिजीज को फाइट करने के लिए वैक्सीनेशन उसको नहीं मिली हो, लेकिन फिर भी अगर बहुत लार्ज परसेंटेज में इंडिविजुअल्स जो हैं वैक्सीनेटेड हैं तो ये पैथोजन इस पॉपुलेशन को एंटर करेगा और एक हेल्दी पर्सन की बॉडी में जब वो एंटर करने की कोशिश करेगा तो ज़्यादातर लोग तो उसे ऐसे मिलेंगे जो कि वैक्सीनेटेड हैं, और इसीलिए इस पैथोजन की लाइफ साइकिल वहीं के वहीं खत्म हो जाएगी। ये बहुत तेज़ी से बढ़ नहीं पाएगा, मल्टीप्लाई नहीं हो पाएगा, क्योंकि ज़्यादातर ह्यूमन बींग्स जिनकी बॉडी को एंटर करने की कोशिश कर रहा है, जिनको अपना होस्ट बनाने की कोशिश कर रहा है, उनकी बॉडी में तो ये सर्वाइव कर नहीं पा रहा, ज़्यादातर लोग तो वैक्सीनेटेड हैं। तो इसकी पॉपुलेशन इतनी कम हो जाती है कि इस तरह की पॉपुलेशन में ज़्यादातर लोगों के वैक्सीनेटेड होने की वजह से एक herd immunity क्रिएट होती है, यानी जिन लोगों में सपोज वैक्सीनेशन नहीं भी है उनमें भी इन्फेक्शन क्रिएट करने का, डिजीज कॉज करने के लायक ये पैथोजन नहीं रहता, क्योंकि जहां पर भी जाता है वहां पर इसको इम्यूनाइज्ड लोग मिलते हैं और ये इस तरह की पॉपुलेशन में सर्वाइव ही नहीं कर पाता है। तो herd immunity यहाँ पे डेवलप हो चुकी है, यानी इस डिजीज का जो पॉजिटिव एजेंट है इस पॉपुलेशन में उसके सर्वाइव करने के चांस बहुत कम है। तो ऐसे में अगर एक इन्फेक्टेड इंडिविजुअल इस पॉपुलेशन में आ भी जाता है तो herd immunity से हमारा यही मतलब है कि इतने अच्छे तादाद में लोगों को यहाँ पे वैक्सीनेशन मिल चुका है कि बाकी जो रह गए हैं जिनको नहीं भी मिला है वो भी एक ग्रुप इम्यूनिटी की वजह से, herd immunity की वजह से प्रोटेक्टेड रहते हैं, क्योंकि इस डिजीज का पॉजिटिव एजेंट इस पॉपुलेशन में आ ही नहीं पाता है, सर्वाइव कर ही नहीं पाता है। तो इनमें से कौन सा हमें सिनेरियो देखने को मिलेगा? कह रहे हैं कि ये इन्फेक्शन बुरी तरह से स्प्रेड हो जाएगा पॉपुलेशन में एक्सपोनेंशियली, यानी बहुत ही तेजी से। ऐसा तो नहीं होगा, herd immunity का मतलब ही यही होता है कि ये पॉपुलेशन बची रहेगी। इसके बाद कह रहे हैं कि ये इस पॉपुलेशन में लीनियरली स्प्रेड होगा, तो ग्रेजुअली भी स्प्रेड नहीं होगा। herd immunity का मतलब यही है कि ये पॉपुलेशन बची रहेगी। कह रहे हैं कि कुछ इंडिविजुअल्स इन्फेक्ट हो जाएंगे लेकिन ये पॉपुलेशन में स्प्रेड नहीं होगा, तो ये सही बात है, कुछ इंडिविजुअल्स में इन्फेक्शन आ सकता है, लेकिन ऑल इन ऑल सिर्फ एक स्मॉल स्केल पे बहुत ही कम लोगों को ये अफेक्ट कर पाएगा। ऐसा नहीं, ऐसा हम गारंटी नहीं ले सकते कि इस पॉपुलेशन में एक भी इंडिविजुअल अफेक्टेड नहीं होगा, क्योंकि जैसा कि हमने कहा ऐसा नहीं है कि हर एक व्यक्ति यहाँ पर इम्यूनाइज्ड है, लेकिन herd immunity का यही मतलब है कि इस पॉपुलेशन में ये डिजीज जो है ज़्यादा तेज़ी से फैल नहीं सकती, अफेक्ट भी करेगी तो कुछ ही लोगों को करेगी। तो दिए गए ऑप्शंस में से ऑप्शन सी हम सही आंसर मार्क कर देंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।